हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का आग वे युट्यूब क्लास में तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए क्लास 9 की मैच से पेज नमबर 185 से exercise 10.5 का question number 2 लेकर के आया हूँ इस वीडियो में मैं इस question को discuss करूँगा आप से बस एक ही request है कि आप वीडियो को ध्यान से देखे और आंतर तक देखे तो चलिए इस question को शुरू करते है इस question में उसे बोला गया है a chord of a circle is equal to the radius of the circle find the angle subtended by the chord at a point on the minor arc and also at a point on the major arc ठीक है तो यह हमारा figure है एक circle है माल लिजिए कि इसकी कोई radius है तो जितना यह radius ओए है उतना ही हमने chord की length ले रखा है मतलब length of chord equal to length of radius मतलब length of chord equal to length of radius ठीक है माल लिजिए कि यह जो oa radius है इसकी length 5 cm है जो chord a b है इसकी भी length 5 cm है ऐसा ले रखा हमने माल लिजिए कि यह हमारा circle का center है o और oa जो है हमारा कोई radius है ठीक है जितना oa है उतना ही हम एक chord बना रहे है a b और फिर उतना ही हमारा o b है ठीक है मतलब अगर माल लिजिए 5 cm है तो यह भी 5 cm है और यह भी 5 cm है तो इस प्रकार से जब बफके मिर्द में 55 cm के के हो गए तो 3 साइड क्या हो गई एक हलो गई ट्रैंगल की अगर ट्रैंगल की 3 साइड एकल equal होंगी और chord भी radius के equal है तो तीनों साइड आपस में equal हुई तो यह equilateral triangle बना अब equilateral triangle की तीनों साइड बराबर तो होती ही है साथ ही साथ तीनों एंगल भी बराबर होते हैं मतलब यह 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 60-60 degree बनेंगे ठीक है तो चलिए फिर triangle में equilateral property को लगाते हैं solution we have a circle with the center o of radius oa and ob a b is equal to the radius of the circle then देखो अब इस case में क्या होगा a b equal to o a equal to ob and triangle o a b is an equilateral triangle ठीक है तो अब यह equilateral triangle हो गया तो जो हमारा एंगल बनेगा यह वाला वह शिक्स्टी डिग्री बनेगा तो एंगल a o b is equal to 60 डिग्री तो देखो अगर center पर 60 डिग्री का एंगल बन रहा है तो circle के remaining part पर जो एंगल बनेगा वह center पर बनने वाले एंगल का हाफ होगा तो यहाँ पर लगाएंगे by using theorem 10.8 we have angle a p b is equal to 1 by 2 angle a o b angle a o b की value 60 डिग्री है इसको cut कर देंगे तो हमारे पास आजएगा 30 डिग्री means angle a p b is equal to 30 डिग्री एक answer तो हमें मिल गया angle p पता हो गया लेकिन आभी हमें यह वाला angle भी find करना है क्योंकि उन्होंने कहाता कि आप देखो major arc पर बनने वाला angle find करो और minor arc पर बनने वाला angle find करो तो major arc वाला तो आ गया है अभी minor arc वाला बाकी है तो इतना आप write कर लिजे या फिर वीडियो को पहुच करके screenshot ले लिजे फिर आगे solve करेंगे अब यहां तक हमने solve कर लिया था लेकिन यहां से कहानी आगे थोड़ा बदल जाएगी को कौर्डरी लेटरल अ एक पीबी क्यू इज आ है साइकीली कौर्डरी लेटरल तो इसवाले एंगल और इसवाले एंगल का समग्धिटीडिग्री होगा एंगल APB plus angle AQB is equal to 180 degree आप इसका reason क्या होगा देखो Sum of Opposite angles आप आ साइकिलिक क्वाडिलेटरल is 180 degree कितना होगा 180 degree होगा तो इन दोनों का Sum of 180 degree इसलिए होगा क्योंकि ये एक साइकिलिक क्वाडिलेटरल है और साइकिलिक क्वाडिलेटरल के opposite angle का Sum of 180 degree होता है लेकिन हमें angle APB की value पता है तो वो यहाँ पर put कर देंगे angle APB is equal to 30 degree plus angle AQB is equal to 180 degree इसको उधर बैजेंगे तो माइनस हो जाएगा angle AQB is equal to 180 degree minus 30 degree और माइनस करेंगे तो हमें answer मिलेगा angle AQB is equal to 50 degree तो यह हो गया हमारा major यह हो गया हमारा major arc वाला एंगल और यह हो गया हमारा minor arc वाला angle तो यह हमारा इस question का answer हो जाएगा आप चाहो तो वीडियो को पहुँज करके screenshot ले सकते हो या फिर इसको write down कर सकते हो तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला होगा अगर यह वीडियो आपको helpful लगया है तो वीडियो को like कीजे channel को subscribe कीजे और अपने दोस्तों को भी share कीजे अगर आपकी कोई queries है तो comment box में जरूर बताईए मैं विलूँगा अगले वीडियो में अगले question के साथ तब तक के लिए thank you class